देखिए यही वो अ, पीपल का पेड़ है जिसमें कहा जाता है किसी के डाढ़ों में 26 लोगों को जिंदा लटका दिया गया, जिनकी लाशें रात भर लटकती रहीं और सुबह जब लोगों ने देखा तो लोगों के पैरों तले जमीन खिसक गई और तमाम लोग दहशत।
दादा बाबा थे रामनाथ पांडे थे, वो मजिस्ट्रेट थे और उनके पिताजी थे मार्कंडे प्रसाद पांडे, वो जमींदार थे।
क्या नाम था उनका? रामनाथ पांडे। अच्छा, मजिस्ट्रेट। कहा जाता है कि भुतही हवेली है, यहाँ पर आने से लोग डरते हैं, लेकिन आप लोग यहीं घर बना के रह रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसी हम रात दिन यहाँ रहते हैं।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं संतोष और आप देख रहे हैं soul up hindi। दोस्तों इस समय मैं जनपद गाजीपुर में उपस्थित हूं और गाजीपुर एक ऐतिहासिक जिला कहा जाता है और इस ऐतिहासिक ज़िले में ऐसी ऐसा ऐसा इतिहास है जो जिनको तो इतिहास में जगह मिल गई, लेकिन कुछ ऐसी जगहें हैं जिन्हें इतिहास के पन्नों में जगह नहीं मिली, लेकिन अ, कहीं ना कहीं उन वो जो जगहें हैं वो इतिहास के पन्नों से ताल्लुक़ रखती हैं, इतिहास से ताल्लुक़ रखती हैं। ऐसी ही एक जगह है गाजीपुर ज़िले के एक भदैला गांव है जो अ, सैदपुर तहसील के अंतर्गत आता है। उसी तहसील के अंतर्गत एक भदैला गांव, उसी भदैला गांव में मैं उपस्थित हूं, जो एक कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूं जो दशकों स- अ, वर्ष पुरानी है, सौ साल बीत गए। अ, ये जो हवेली आप हमारे अ, पीछे देख रहे होंगे खंडहर में तब्दील है। वो दरअसल खंडहर नहीं, एक हवेली थी जो आज से सौ साल, लगभग सौ साल पहले अ, जब Jamindari pratha थी, अंग्रेज़ों के ज़माने में जब Jamindari pratha थी तो एक ज़मींदार यहाँ पर रहा करते थे और फैसला सुनाया करते थे और यहाँ पर इस एरिए में किसी को आने की अनुमति नहीं थी, उनके अनुमति के बिना यहाँ पर कोई आ जा नहीं सकता था, इतना दबदबा होता था पहले। मैं कैमरामैन से कहूँगा कि आप दिखा दीजिए वो गेट, जिस गेट से लोग आने से भी डरा करते थे। आज मैं उस गेट के अंदर घुस के खड़ा हूँ तो आप लोग जानते होंगे कि अ, ये कैसे खड़ा है, लेकिन आज बहुत साल बीत गए, कुछ लोग हैं इनके घर, इनके परिवार के भी लोग हैं जो यहीं पर बस गए, लेकिन कहा जाता है कि ये भुतही हवेली है, ये अ, एक ऐसी हवेली है जहां यहीं से 26 लोगों को सज़ा सुनाई गई थी और उन्हीं 26 लोगों को ये पीपल का पेड़ आप लोग देख रहे होंगे, इसी पीपल के पेड़ के डाढ़ पर लटका दिया गया था और पूरी रात इसी तरह लट लटकी थी वो लाशें। और वही देखकर यहाँ के अगल-बगल के गांव के लोग लोगों को पलायन करने पर मजबूर होना पड़ा था। अ, ये जो हवेली है आप देख सकते हैं और उनके परिवार से ही एक अ, व्यक्ति हैं हमारे साथ हैं, उनसे हम जानने का प्रयास करेंगे। तो हम कहेंगे थोड़ा सा और आ जाइए आगे, इनसे हम जानते हैं। अ, तो बहुत बहुत स्वागत है, क्या नाम पड़ेगा?
अनिल पांडे हमारा नाम है।
अच्छा, अ, ये बताया जाता है जो हवेली के बारे में तो बताया जाता है कि अ, इसमें अ, कोई ज़मींदार थे जो अ, जो यहाँ के यहाँ के गांव पे बावन गांव उनके शासनकाल में आता था, यहाँ पे राज किया करते थे, वो आपके ही परिवार से?
हाँ हाँ हमारे बाबा थे।
अच्छा, आपके दादाजी थे।
बाबा थे हमारे।
क्या नाम था उनका?
रामनाथ पांडे थे। वो मजिस्ट्रेट थे और उनके पिताजी थे मार्कंडे प्रसाद पांडे, वो जमींदार थे।
रामनाथ पांडे। अच्छा, मजिस्ट्रेट। हम्म, अच्छा अच्छा। तो मतलब बताते हैं लोग कि इसी में वो बैठते थे, इसी हवेली में।
इसी इसी में बैठते थे लोग, इसको बनवाए, कहीं गए थे घूमने फिरने अपना जो है तो उसको यहाँ पर बनवाए और बनवाने के बाद जो है मर गए, तब से इसको छोड़ दिया गया।
हम्म।
नहीं तो इसके बगल में जो खंडहर सब पड़ी है उसमें जो है बंगला था, वहाँ बैठते थे।
अच्छा, बहुत साल, कितना साल लगभग हो गया होगा?
सौ साल हो गया होगा, सौ साल से ज़्यादा।
ये तीसरी पीढ़ी चल रही है।
हाँ ये तीसरी पीढ़ी चल रही है, सौ साल से ज़्यादा ही होता होगा।
अच्छा, अ, तमाम जो जगहें हैं, ऐसी जगहें जो ऐतिहासिक जगहें हैं, इन जगहों को सरकार संरक्षण में ले रही है, संरक्षण दे रही है, इन सब पे विचार की कि नहीं सरकार?
अभी तो कुछ विचार नहीं हुआ ना कोई आया विचार करने के लिए। और जो भी अब बची है सब, सबका नंबर अब बट गया है सबका इधर उधर। ये बगल में जो है आपके तालाब है, ये ये तालाब वही खुदवाए थे।
ये तालाब भी सरकारी? अच्छा, ये तालाब वही खुदा।
हाँ वो भी खुद खुदवाए थे। यहाँ पर जो है तालाब में मछली को जो है नथनी पहना कर सोने का जो है छोड़े थे। इसमें
अच्छा, सोने का नथुनी उसको पहना गया।
हाँ इसमें कोई मच्छी नहीं मरता था।
अच्छा,
और इस तालाब का पानी लोग पीते थे, दूर दराज से आते थे लोग। हथियाराम के बाबा जी आते थे यहाँ, दो तीन दिन रहते थे। और वो सरकार आदमी थे भाई, हमारे बाबा लोग परिवार के बड़े आदमी थे।
बड़ा दबदबा रहा होगा इधर के।
दबदबा रहा यहाँ से लेकर के कम से कम बावन गांव की ज़मींदारी थी उनकी, बावन गांव उनके हाथ में था।
अच्छा, बावन गांव गांव को मतलब देखते।
लखनचंदपुर में उनकी छावनी थी, हम लोगों की छावनी लखनचंदपुर थी।
अच्छा,
और यहाँ पर ये गांव जो है मिला था हम लोगों को यहाँ, तो इस इलाके में हम लोग जो है
आप तो इसी परिवार से आते हैं और आपको तो सब कुछ पता होगा। और बताया जाता है कि भुतही हवेली है, यहाँ पर आने से लोग डरते हैं, लेकिन आप लोग यहीं घर बना के रह रहे हैं।
नहीं नहीं ऐसी हम रात दिन यहाँ रहते हैं, कोई डर नहीं, कुछ नहीं, कोई भूत नहीं।
अच्छा, आपको डर नहीं लगता?
<laughs> आजकल जहाँ भूत है तहाँ आदमी <laughs> ज़्यादा रहते हैं, यहाँ कोई भूत।
लेकिन कहा जाता है लोग डरते हैं,
अब कहने को तो सब लोग डरते हैं तो बोलते हैं भूत ही है, कोई नहीं आता है रात में, आठ नौ बजे के बाद कोई नहीं आता है। मगर आने वाले तो आजकल घुस जा रहे हैं दिन में ही। हाँ
लेकिन सरकार की नज़र इस पे पड़ी नहीं।
नहीं नहीं, सरकार की नज़र नहीं पड़ी।
आप लोगों ने कभी जैसे इसके बारे में लिख उख के दिया हुआ कहीं?
एक बार बहुत पहले आया था पेपर में, आया था कोई जो है तो यहाँ से लेकर गए थे तो पेपर में निकला था, मगर कुछ नहीं, निकल गया तो निकल गया, गया तो गया।
देखिए, आज भी ऐसे गाजीपुर में ऐसी कई ऐतिहासिक जगह हैं जिनके बारे में आज भी लोग नहीं जानते हैं और ना ही किसी इतिहास के पन्नों में वो अंकित है। लेकिन ऐसे ऐसे इतिहास हैं जो आज भी मौजूद हैं, जिनके बारे में हम आपको दिखा रहे हैं, जो जिसके बारे में वो शायद आपको इतिहास के किसी पन्ने में दिखा न सुनने को मिलेगा नहीं, ना ही कहीं लिखा दिखेगा ना, ऐसा नहीं है।
नहीं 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 नहीं।
अच्छा, सच में बताया जाता है कि इसी पीपल के पेड़ पे 26 लोगों को लटका दिया गया।
हाँ हाँ ये बात सच है।
देखिए, यही वो पीपल का पेड़ है जिसमें कहा जाता है किसी के डाढ़ों में 26 लोगों को जिंदा लटका दिया गया, जिनकी लाशें रात भर लटकती रहीं और सुबह जब लोगों ने देखा तो लोगों के पैरों तले ज़मीन खिसक गई और तमाम जो लोग दहशत में आ गए इधर के अगल-बगल के लोग, और गांव से पलायन करना पड़ा उन्हें। लगभग लगभग जैसे आप लोग तो इधर ही अगल-बगल रहते हैं, और भी कई सारी हवेलियां रही होंगी यहाँ।
हाँ, बनारस में है ना, बनारस में हवेली थी और कहीं नहीं। वहाँ छावनी था गाजीपुर लखनचंदपुर में, और बनारस में अपनी हवेली थी वहाँ पर। जैतपुरा, पूरा जैतपुरा इलाका था हम लोगों का, जो जैतपुरा मोहल्ला है, पूरा जैतपुरा मोहल्ला था।
तो यहाँ पे पूरा मजमा लगता होगा, पूरा हाथी घोड़ा से पूरा सजा।
कचहरी लगती थी, कम से कम रोज़ सौ दो सौ आदमी यहाँ जो है अपना खाते बनाते थे, रहते थे सब लोग।
देखिए, उस समय की बात है और लगभग सौ साल से भी पुराना वो वाकया होगा जब यहाँ पर कचहरी लगती थी। हज़ारों की संख्या में लोग आते जाते रहते थे, घोड़े हाथी रहा करते थे, Jamindari pratha थी। उस समय की ये बात है और शायद बहुत कम लोग जानते हैं। इनके परिवार से थे इसलिए इन्होंने बता दिया, लेकिन अगर कह दे तो कहीं इतिहास में ऐसा कुछ लिखा नहीं गया है, ना ही है। और सरकार जो ऐसे ऐतिहासिक स्थलों को ढूंढ कर संरक्षण देती आ रही है तो शायद उसकी नज़रों से ये बच गया है। कहीं पेपर वगैरह में कभी निकला होगा, रहा होगा।
हाँ, निकला था, निकला था एक बार पेपर में, वो पेपर होगा शायद घर में।
चलिए, कोई बात नहीं। और हम ऐसे ऐसे ऐतिहासिक स्थलों को हम अपने गाजीपुर ज़िले में ढूंढ ढूंढ कर अपने चैनल के माध्यम से दिखाते रहेंगे। और फिर से हम एक बार कहेंगे कि एक बार दिखा दीजिए, यही पीपल का पेड़ है जिस पर छब्बीस लोगों को जिंदा लटका दिया गया था, सज़ा सुनाई गई थी। और वो भूतही हवेली है जिस हवेली को जिस हवेली को आज भी लोग देखकर डरा करते हैं। लोग रातों में आया नहीं करते, शाम होते ही लोग गायब हो जाते हैं यहाँ से कि बहुत डरते हैं लोग। लेकिन आपको बता दें तो यहीं पर इनका परिवार यहीं बगल में ही घर बनाकर रह रहा है। दोस्तों, मैं ऐसे ऐसी जो गाजीपुर के ऐतिहासिक स्थल हैं जो कहीं इतिहास के पन्नों में नहीं है, हम ऐसे ऐसे ऐतिहासिक जगहों को ढूंढकर अपने चैनल के माध्यम से दिखाते रहेंगे। तो हमारा यह प्रयास आपको कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो के साथ हम जल्द उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।